कोर्बा में पीये मोदी वे विपक्ष पर जम करने साना साधा यूपी के सीएम में योग्यारीतनाथ ने चथिसगड़ के राजनान्द काउं और कोर्बा के एक चुनावी जनसभा को संबुधित किया और कहा कि कौंग्रस के राज में कमिशन खोरी जम कर होती है कॉंग्रस की कमिशन खोरी को लगाम लगाने का काम बिजेपी ने किया है सीमियो ग्यारे तिनार जी क्या कुछ बोले आपे सुनी लोग कुछ नहीं कर पाते तो मोदी जी को गाली देने लगते हैं आखिर मोदी जी के ले तो पूरा देश ही उनका परिवार है 140 करोड लोग उनका परिवार है मोदी जी तो पूरे समर्पित भाव के साथ 140 करोड लोगों की सेवा करने के लिए पुरी ततपरता के साथ कारे कर रहे हैं और इसले तो पुरे देश के अंदर एक आवाज बूज रही है एक आवाज है देश के अंदर पहले चनन का मत्दान हो गया है 102 लोग सवा सीटों पर जो चुना होए है बेन और भाईयों 102 लोग सवा सीट पर एक ही आवाज है और वो आवाज है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और अब की बार अब की बार 400 पार 400 पार के लिए कोरवा लोकसवा सीट पर भी कमल चाप को जीत करके जाना है बेनोर भाईयों इसलिए भारती जनता पार्टी ने एक तेश तर्लार सुसिक्सित रास्तिय नेता को कोरबा में अपना भारतिय जनता पार्टी का प्रत्यासी बना करके जनता की सेवा के लिए आपके बीच में उतारा है विकासो गरीबों का कल्यानो दिल्ली और राइपुर से जो पैसा आए वह बिकास के लिए लगे, गरीब के लिले जाए, किसानों के लिए जाए मेलाओं के उथ्ठान बेले लगे और साथ साथ योजनाओं का लाप यहाँ पर बिना भेदभाओं के सभी लोगों को प्राप्त हो इसके ले भारती जनता पार्टी ने सुस्री सरोज पांडे जी को आपका प्रत्यासी बना करके भारती जंता पार्टी के प्रत्यासी बना करके आपके बीच में उता रहा है और इसलिए मैं आपसे पील करने के लिए उत्तर प्रदेश से आया हूँ अयो दिया की धरती से मैं स्वेम आया हूँ आपके बीच में अयो लखनो में बियान उत्तरप्रदेस में भी चुनाओ चलना है 80 लोग सवा सीट है पहले चर्ण में 8 सीटों पर चुना हो चुके हैं दूसे चर्ण में होने जा रहे हैं भी 26 को 8 सीटों पर और तीसे चर्ण में 10 सीटों पर फिर चुना होने लेकिन फिर भी हमने कानी कोरबा तो जरूर जाएंगे एक बात और बेन और भाईयों इसलिए कोरबा आये हैं प्रवराम की धरती का संदेश लेकर के आये हैं और ननिहाल की लोगों को बताने के लिए आये हैं क्या वा योद्या में राम लला आ गया हैं निस्चिन रहिए राम राज्य की अस्तापना मोदी जी के नित्रतों में होने जा रहा है इसके लिए आत्म निर्भर भारत चाहिए इसके लिए विक्सित भारत चाहिए और विक्सित भारत के लिए मोदी जी फिर से ये और मोदी जी के लिए आउस्यक है कि कोरबा लोकसवासेट में भी कमल छाप कि प्रत्यासी के रूप में सुसरी सुरोज पांडे जी भारी बहुमत से विजयी बन करके जाए सहमत है सभी लोग सहमत है लेकिन बैन और भाईयों आपको ये काम करना पड़ेगा इसके लिए मोदी जी का प्रत्निदी बन करके और सुरोज पांडे जी का प्रत्निदी बन करके घर घर जाना होगा एक एक वोट को मद्दान केंदर पर ले जाना होगा जब साथ मही को चुनाओंगे तो इस कार्य को करना होगा सहमत हैं सहमत हैं जाएंगे भाजपा को जिताएंगे कमल खिलाएंगे देनोर भाईयों अगर आप सहमत हैं तो भारत को दुनिया की कोई ताकत अब रोक नहीं पाएगी यह मैं विस्वास के साथ कह सकता हूँ और इसलिए मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद जैजे स्ट्रीराम जैजे स्ट्रीराम